कितने भी भयंकर आपके आँखों के dark circle हों, कितने भी पुराने हों और कितनी भी आँखों के आसपास आपकी झुर्रियाँ आ गई हों, अगर आप ये वाले तीन स्टेप्स करते हो तो आप देखोगे आपको इससे हमेशा के लिए छुटकारा मिल जाएगा।
अभी तीन से चार महीने पहले मेरे गाँव में एक शादी थी, यानी कि मेरे ताऊ जी के बेटे के बेटे की शादी, यानी कि मेरे भतीजे की शादी। और जब हम किसी की शादी में जाते हैं तो पूरा परिवार इकट्ठा हो जाता है। हमें अपने फ्रेंड्स भी मिलते हैं, जो हमारी सिस्टर्स होती हैं वो भी मिलती हैं, मतलब पूरा परिवार इकट्ठा हो जाता है। तो वहाँ पे मेरी कज़न आई हुई थी और उनकी बेटी। तो उनकी बेटी ने मुझे पूछा कि मासी, अभी कुछ टाइम से, मतलब एक साल से मुझे dark circle की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हुई थी और ये प्रॉब्लम इतनी ज़्यादा बढ़ गई थी कि मैं जैसे ही शीशे में अपना चेहरा देखती थी ना तो मुझे रोना आता था, मतलब मेरे को देखा नहीं जाता था कि मेरा चेहरा कितना ज़्यादा गंदा हो गया, इतना ज़्यादा कालापन मेरी आंखों के आसपास आने लगा। फिर मैं बहुत ज़्यादा परेशान हो गई। मैं डॉक्टर के पास गई। डॉक्टर के पास जाने के बाद उन्होंने मुझे दवाई खाने को दी, साथ में मुझे एक जेल दिया जिसे उन्होंने रेगुलर लगाने के लिए बोला, एक आपको सुबह लगाना है, एक नाइट में सोते समय लगाना है। जैसे डॉक्टर ने बताया मैंने उसी तरीके से जेल को लगाया और साथ में दवाइयाँ खाना शुरू करा। मैंने देखा कम से कम एक महीने के बाद मुझे आराम होना शुरू हो गया और धीरे धीरे करके जो मेरे dark circle थे वो खत्म हो गए। फिर मैंने दवाइयाँ खाना भी बंद कर दिया, उसके साथ में मैंने जेल लगाना भी बंद कर दिया। लेकिन फिर कुछ टाइम के बाद मैंने देखा जो मेरे dark circle थे दोबारा से मेरे चेहरे पे यानी कि आंखों के आसपास मुझे नजर आने लगे। अब आप देख सकती हो मेरी हालत कितनी ज्यादा खराब हो चुकी है। तो मासी आप मुझे कोई ऐसा घरेलू उपाय बताइए, कोई ऐसा नुस्खा आप मुझे बताइए कि जिसे लगाने के बाद जो मेरे ये dark circle है अगर एक बार खत्म हो जाए तो दोबारा से नहीं हो। आपको पता है दो दिन पहले ही मेरी उसी बेटी का मेरे पास कॉल आया और उसने मुझे बोला कि मासी आपको ध्यान है जब मैं शादी में आपसे मिली थी तो आपने मुझे एक dark circle को ठीक करने का घरेलू उपाय बताया था। मैंने तब से ही उसे लगाना शुरू किया, जैसे आपने डाइट में बोला वैसे ही मैंने डाइट लेना शुरू किया और अब मेरे जो dark circle है ना पूरी तरीके से खत्म हो चुके हैं। तो मासी मैं बहुत ज्यादा खुश हूँ। आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोग फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पे आए हो तो चैनल को कर लेना सब्सक्राइब, वीडियो को कर देना लाइक, ज्यादा से ज्यादा शेयर। मुझे फेसबुक इंस्टाग्राम दोनों जगह आप फॉलो कर लेना, दोनों जगह मेरी आईडी है natural Pooja.
तो आज की रेमेडी बनाने के लिए सबसे पहले आपको ध्यान देना है, जिस बर्तन में आप इसे बनाओगे, जिस बाउल में आप इसे बनाओगे वो एकदम साफ़ सुथरा होना चाहिए, वो गंदा बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए, क्योंकि हमारे आँखों के आसपास की जो स्किन होती है काफ़ी ज़्यादा सेंसिटिव होती है, तो गंदा बाउल नहीं होना चाहिए। उसमें आपको डालना है एक चम्मच भर के coffee powder, आधा चम्मच भर के आपको डालना है aloe vera जेल, चार से पाँच बूंदें आपको डालनी है badam Rogan की। अगर आपके पास में badam Rogan नहीं है तो इसकी जगह आप विटामिन ई ऑयल या फिर कोकोनट ऑयल, इन दोनों में से कोई भी ऑयल आप ले सकते हो। अगर dark circle के साथ साथ आपको झुर्रियों की भी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है, आपकी आंखों के आसपास काफ़ी ज़्यादा रिंकल्स हैं जिनसे आप बहुत ज़्यादा परेशान हो, तो आप इसमें आधा चम्मच गुलाब जल भी डालें। अगर आपको ऐसा लगता है कि गुलाब जल डालने के बाद ये थोड़ा सा पतला हो गया तो आप इसमें coffee powder की क्वांटिटी बढ़ा दीजिए, और ज़्यादा पतला भी नहीं होना चाहिए, बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं होना चाहिए।
उसके बाद इन सारी चीज़ों को आपको आपस में मिला देना है, जिस तरीके से मैंने मिलाया है। मिलाने के बाद अब आपको बताती हूँ इसे लगाने का तरीका। तो दोस्तों, अगर आपने मेरी वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर देना, क्योंकि एक वीडियो बनाने में बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है। अब आपको देखिए करना क्या है, सबसे पहले तो आपको अपनी स्किन को साफ़ करना है, अपने चेहरे को साफ़ करना है। बार बार बोलती हूँ, कोई भी पैक लगाते हो तो पहले स्किन को, चेहरे को साफ़ करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मैंने सिर्फ अपने चेहरे पर लिपस्टिक लगाई लगाई हुई है और मैंने एलोवेरा जेल लगाया हुआ है, जिसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होगा। तो यहाँ पे मैंने क्या लिया है, जो मैंने ये पैक बना के रखा हुआ था, इसे लेकर आपको अपनी आँखों के आसपास अच्छे से लगाना है और एक मोटी सी लेयर बनाकर आपको कम से कम 10 मिनट के लिए छोड़ देनी है। उसके बाद आपको क्या करना है, आगे आप देखते चलिए, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना। और भी आपको बहुत ही ज़रूरी बातें मैं बताने वाली हूँ जो आपके बहुत ही काम आएंगी और dark circle को रिमूव करने में आपकी काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगी। एकदम aajmaya Hua nuskha है जो आपकी स्किन पे बहुत ही जल्दी से काम करेगा, बस आपको थोड़ा सा सब्र रखना होगा। तो देखिए, जो मैंने इसमें डाला है coffee powder, coffee powder में कैफीन एसिड होता है, ये आपकी स्किन में तुरंत ऑक्सीजन और ब्लड के फ्लो को बढ़ाने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है। तो अगर आपकी स्किन पे बहुत ज़्यादा पिंपल्स बने हुए रहते हैं तो उनको ठीक करने में आपकी काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा। अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ऑयली है और गर्मियों में बहुत ज़्यादा ऑयल आपकी स्किन पे बनता है, उसकी वजह से हर दूसरे दिन आपके चेहरे पे दाने निकलते ही रहते हैं, तो उनको ठीक करने में भी ये काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा। तो अगर आपको dark circle के साथ साथ ये सारी परेशानियां हैं तो आप इसे अपने पूरे चेहरे पे भी लगा सकते हो और आंखों के आसपास एक मोटी सी लेयर बना दीजिए। और अगर आपको कोई भी परेशानी नहीं है, सिर्फ डार्क, dark circle की परेशानी है, तो आप अपनी आंखों के आसपास लगा सकते हो। लगाने के बाद मैंने इसे छोड़ा पूरे 10 मिनट के लिए। 10 मिनट के, दस मिनट के बाद क्या होगा, ये हल्का सा ड्राई हो जाएगा। तो उसके बाद आपको अपने हाथ को हल्का सा गीला करना है। आप गुलाब जल ले लीजिए या फिर एलोवेरा जेल ले लीजिए। लेने के बाद अपनी फिंगर टिप से आपको हल्के हल्के हाथों से मसाज करनी है, एकदम आहिस्ता आहिस्ता, बहुत ज़्यादा दबाव नहीं डालना है क्योंकि हमारे आँखों के आसपास की जो स्किन होती है काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट होती है। जितना हो सके आहिस्ता आहिस्ता आप मसाज करिए। मसाज करने के बाद आपको अपने पूरे चेहरे को साफ़ कर लेना है। चेहरा मैंने यहाँ पे धो लिया है। अब आपके पास में कोई भी आ, सीरम है तो आप उसे ले लीजिए और लेने के बाद उसे अपने चेहरे पे इस तरीके से लगाइए। अगर dark circle को ठीक करने वाले भी मार्केट में सीरम आते हैं तो आप वो भी ला सकते हो। मैंने यहाँ पे गुड वाइब्स का लिया है। लेने के बाद आप इसे ले ली, ले लीजिए और अपनी आंखों के आसपास अच्छे से मसाज करिए। और इससे पहले आप एक स्टेप और करना चाहते हो तो कर सकते हो। अगर आपको थोड़ा सा रिलैक्स चाहिए, आपको लगता है कि आपकी आंखें हर समय थकी थकी रहती है, तो आइस क्यूब लेकर कॉटन के कपड़े में उसे रख के लपेट के मतलब अपनी आंखों की मसाज कीजिए कम से कम 20 से 25 सेकंड के लिए। उसके बाद आप कोई भी सीरम लेके अपने आंखों के आसपास लगा सकते हो। कोई भी सीरम आपके पास में नहीं है या फिर आप लगाना नहीं चाहते, जो मैंने इसमें डाला है badam Rogan, coconut oil, aloe vera gel, इनमें से कोई भी एक चीज़ लेकर भी आप लास्ट में अपनी आंखों पे लगा के और हल्के हल्के हाथों से मसाज कर सकते हो।
ऐसा आपको दिन में दो बार करना है। एक तो आपको सुबह जब आप नहाते हो उसके बाद करना है, एक आपको नाइट में सोते समय ज़रूर करना है, बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। इसके साथ में आपको एक काम और करना है। देखिए अभी सुबह सुबह का टाइम तो नहीं है, लेकिन मैं आपको बता रही हूँ, मेरे को dark circle ki problem है नहीं, लेकिन मैं आपको बता रही हूँ, जब आप सुबह सो के उठते हो ना तो आपको सबसे पहले उठ के क्या करना है, सबसे पहले तो भगवान का ध्यान लगाना ही है। उसके बाद एक उंगली से अपनी लार निकालिए मुंह की, यानी कि बासा थूक निकाल के उसे अपनी dark circle वाली जगह पे लगाइए और हल्के हल्के हाथों से मसाज करके छोड़ दीजिए। फिर आप दूसरी उंगली से निकालिए और उसे आप अपनी दूसरी आंख के नीचे जो आपके काले घेरे हैं वहाँ पर लगाइए और इस तरीके से मसाज करके छोड़ दीजिए। एक महीने में आपको काफ़ी ज़्यादा आराम देखने को मिलेगा। आप खुद मुझे कमेंट्स करोगे।
अगर आप सब भी अपने काले घेरे से, आंखों के आसपास झुर्रियों से बहुत ज़्यादा परेशान हो, जो आज की मेरी रेमेडी है इससे आप बनाइए, आंखों के आसपास लगाइए। जिस तरीके से मैंने आपको डाइट में बताया है उसी तरीके से डाइट लीजिए, भरपूर मात्रा में पानी पीजिए, ज़्यादा फ़ोन चलाने से, ज़्यादा टीवी देखने से, इनसे आप थोड़ा सा दूर रहिए। आप देखोगे कुछ ही महीनों में जो आपके काले घेरे थे, आपकी आंखों के आसपास जो बहुत ही गंदे दिखते थे, इन सबको फॉलो करने के बाद आप देखोगे कि आपके आंखों के जो काले घेरे थे आपकी आंखों को छोड़ के जा चुके हैं। I hope आज की वीडियो आप सभी को पसंद आई हो। जाने से पहले वीडियो को लाइक करके जाना। मिलते हैं कल नई वीडियो के साथ, नए ब्लॉग के साथ।